चार ऐसे सजेशन जिससे कि अग्मीपच स्कीम को और अट्राक्टिव बनाया जा सकता है। सबसे पहला ये कमेंट इसने का कि अगर यूथ एमपावमेंट ही क्राइटेरिया है, तो क्यों ना इन चार साल के ट्रेंडिंग पिरिट को अज़ ग्राजुएशन डिग्री इंट्रिद्यूस की जाए। क्योंकि इस पिरिट में वो काफी स्किल्स तो अक्वाइर करी रहे हैं, अपनी ट्रेंग के बाद उनके पस एक डिग्री भी आ जाएग। दूसरा, effective communication, government के सारी schemes पर लगा लो, अग्मी पच स्कीम जिसमें pension reduction में मुद्दा नजर आ रहा है, उसके जगह अगर आर्मी को और बेटर करना, modernize करना, tech savvy करना, youth empower करना, इन पॉइंट्स को पर strongly communicate किया जाए, तो इस scheme को objective जादा समझ में आएगा। तीसरा, COVID के कारण, आम forces का selection process दो सालों से रुकावाए, ऐसे में 2019 और 20 के batches का recruitment पुराने process से होना चाहिए, चौथा, home ministry, defense ministry और अलग-अलग states ने अग्मी वीर के लिए different jobs introduced की है, इन सारे वादों को lock करके एक act बिनाना चाहिए, ताकि कल को अगर कहीं की भी कोई government बन ले, तो इन वादों पर फरकना पड़े,